नमस्कार, मैं प्रसद आपका आज के इस वीडियो में स्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे प्रॉफिटेबल ट्रेड के बारे में एक शक्स ने पिछले साल एक ट्रेड किया जिसमें उन्हें 18,000 करोड रुपे का प्रॉफिट हुआ यह वही टाइम प्रेड था जब कोरोना वाइरस पैंडेमिक की वज़े से स्टॉक मार्केट काफी गिर चुका था इंडियन स्टॉक मार्केट इस दोरान 20% से ज़ादा गिर चुका था कि Bill Ackman जिन्होंने यह ट्रेड एक्जिक्यूट किया वो आखिर है कौन Bill Ackman एक American investor और hedge fund manager है साल 2004 में उन्होंने अपना hedge fund Pershing Square Capital Management शुरू किया जब उन्होंने यह fund शुरू किया तब वो hardly 3000 करोड रुपे का fund manage कर रहे थे लेकिन Pershing Square ने दीवे अच्छे returns के चलते करीब 80,000 करोड का fund manage करते हैं इस hedge fund को शुरू करने से लेकर आज तक इस fund ने compounded सालाना 17% का return दिया है जो कि मैं कहूंगा एक बहुत ही अच्छा return है Bill Ackman ने साल 2012 में भी एक बहुत बड़ा trade execute किया था लेकिन वहाँ पर उन्हें loss हुआ था वो भी 1 billion dollar का यानी करीब करीब 7,000 करोड रुपे का इसके बारे में हम वीडियो के आखिर में detail में बात करेंगे फिलल फोकस करते हैं सबसे profitable trade पर मार्श 2020 के शुरुआत से ही कई सारी countries में coronavirus के चलते lockdowns लग रहे थे कई सारी businesses पूरी तरह से रुख गए थे ऐसे में Bill Ackman को लगा कि US में भी lockdown लग सकता है और US के businesses पर भी इस coronavirus pandemic का negative impact हो सकता है जैसे कि हमने बात की कि Bill Ackman अपने hedge fund के जरिए 11 billion dollar manage करते हैं और यहाँ पर उन्हें ये लगबग पता ही चल गया था कि coronavirus pandemic की वज़़े से और lockdown की वज़़े से businesses पर negative impact हो सकता है इसलिए पहले उन्हें ने सोचा कि मेरे portfolio में जो भी चीज़े हैं मैं उन्हें पहले बेज देता हूँ और उन्हें cash में convert कर लेता हूँ ताकि अगर market गिर भी जाता है तो मुझे जादा नुकसान नहीं होगा बाद में उन्हें थोड़ा और सोचा और अपना plan बदल दिया 3 मार्ज 2020 को उन्हें एक price release की और उसमें उन्हें बताया कि Pershing Square ने 27 million dollar यानि करीब 190 करोड रुपे के US corporate bond के against CDS यानि credit default swap खरीद लिये हैं credit default swap that is CDS का नाम शायद अपने पहले भी सुना होगा 2008 के financial crisis में एक person ने बहुत जादा profit कमाया था और उनका नाम था Dr. Michael Burry Dr. Michael Burry ने CDS की मदद से ही उस crisis में बहुत जादा profit कमा लिया था उन्हें उस crisis में कितना profit कमाया था नीचे comment करके ज़रूर बताये वो भी बिना Google किये सही जवाब को हम heart दे देंगे CDS एक insurance की तरह काम करता है तो जब Bill Ackman को लग रहा था कि उनके portfolio में जो भी stocks हैं उनकी prices गिर सकती हैं तो उन्होंने CDS खरीड लिये यानि एक insurance खरीड लिया और इस insurance के चलते जैसे ही corporate bonds default करेंगे या फिर उनकी price नीचे चले जाएगी वैसे ही Bill Ackman को profit हो जाएगा अब coronavirus की इस pandemic की वज़ा से कई सारे bonds default होने लगे stock market में भी prices तेजी से गिरने लगे और इस downward moment का Bill Ackman को बहुत जादा profit हुआ तो यहाँ पर Bill Ackman ने जैसा सोचा था वैसा ही हुआ कई सारे bonds और कई सारे stocks गिरने की वज़ा से बिल Ackman को बहुत जादा profit हुआ उन्हेंने जो 190 करोड के CDS खरीदे थे उन पर उन्हें 2.6 billion डॉलर यानि करीब करीब 18,000 करोड रुपे का profit हुआ बिल Ackman का ये trade दुनिया का आज तक का सबसे profitable trade माना जाता है साल 2008 के financial crisis में डॉक्टर माइकल बरी को CDS का इस्तेमाल करके 700 million dollar का यानि करीब 45,000 करोड का profit हुआ था लेकिन यहाँ पर बिल Ackman का जो profit है वो उससे कई गुना जादा है CDS की जो story है वो भी काफी interesting है डॉक्टर माइकल बरी को जब 2008 के financial crisis के बारे में पहले ही पता चल गया था तो वो ऐसे एक instrument का research कर रहे थे जो उन्हें उस downfall में profit कमा कर दे ऐसे यह किताब पढ़ते-पढ़ते उन्हें CDS के बारे में पता चला और उसके बाद वो कुछ investment bank से मिले और उनसे जाकर उन्होंने CDS की deals की और बहुत अच्छा profit भी कमाया इंडिया की बात करे तो इंडिया में CDS अभी तक legal नहीं है बिल एकमेन को जो 18,000 करोड का profit हुआ था उसे भी उन्होंने बहुत ही intelligently use किया मार्श 2020 में जब कई सारी companies के shares काफी जादा गिर चुके थे तो उन्होंने उन 18,000 में से 10,000 करोड रुपे के अलगलग companies के shares खरीद लिए उन्होंने तब बक्षाय है था वे Starbucks, Hilton, इन जैसे companies के shares खरीद लिए और बाकी 7-8,000 करोड रुपे cash में अपने पास रखे इस सबसे profitable trade के बाद एक बहुत बड़ी controversy भी create हुई थी controversy ये थी कि Bill Ackman ने CDS खरीदने के कुछी दिन बाद एक tweet किया, उस tweet में उन्होंने कहा था कि US को बचाने का एक ही तरीका है, वो ये कि पूरी country को 30 दिन के लिए shutdown यानि lockdown लगाया जाए और सारी borders close कर दी जाए शुरुवत में लोगों को लगा कि Bill Ackman इसलिए ये कह रहे है क्योंकि वो country को बचाना चाते है लेकिन बाद में कही सारे लोगों ने उन पर ये आरोप लगाया कि क्योंकि उन्होंने CDS खरीद लिये थे तो lockdown लगाने का उन्हें काफी जादा फायदा होने वाला था और उसलिए उन्होंने वो tweet भी किया था अब बात करते हैं Bill Ackman के 2012 के trade के बारे में Bill Ackman को लग रहा था कि Hubba Life इस company की share price काफी तेजी से गिर सकती है उन्होंने तो in fact ये भी कही दिया था कि इस company के share price जल्दी 0 हने वाली है और इसलिए उन्होंने इस company को publicly short कर दिया था जब आप short selling करते हो तो जितनी company के share price नीचे चली जाती है उतना आपको profit मिलता है लेकिन यहाँ पर वैसा नहीं हुआ Hubba Life के share price 0 तो नहीं हुई साथ हे वो गिरी भी नहीं उसके बजाए बढ़ती चली गई और ऐसे में उस trade में Bill Ackman को 1 billion dollar का नुकसान हुआ था यानि उस time करीब 6,000 करोड का नुकसान हुआ था यह पूरा मामला बहुत ही interesting था और इस पर एक बहुत ही interesting documentary भी बनी है जिसका नाम है Betting on Zero यह documentary किसी भी बड़ी OTT या streaming platform पर available नहीं है आप इसे Amazon से खरीच सकते हो इसकी current price जो है वो 1,500 से 200 रुपे चल रही है लेकिन यह एक ऐसी documentary है जो मैं आपको suggest करूँगा कि आपको बिलकुल देखनी चाहिए आज के इस फिडियो के प्रायो जख है CoinDCX Go app जो कि इंडिया का सबसे simplest Bitcoin app है और जिसे इंडिया के सबसे बड़े crypto exchange CoinDCX ने develop किया है यहाँ पर buying और selling की process बहुत ही आसान है इस app पर जाकर register कीजिए KYC कीजिए और अपने bank account को link कीजिए That's it CoinDCX Go app पर आप सिर्फ 100 रुपे से भी start कर सकते हो और 24-7 कभी भी पैसा deposit या withdraw कर सकते हो CoinDCX बहुत safe है और BitGo से insured भी है जो कि उनके custodian है यहाँ पर कई सारी security features भी use किये जाते है जैसे कि two-factor authentication withdrawal password, etc साथी company ISO certified है और KYC or ML जैसे सारे compliance को वो follow करते है उन्होंने d6learn.com यह free crypto learning platform भी develop किया है जहाँ पर आप free में crypto currencies के बारे में सीख सकते हो जहाँ तो crypto currencies की बात है तो उन्हें buy या sell करना इंडिया में legal है बस आप उन्हें legal tender के तोर पर इस्तमाल नहीं कर सकते यानि crypto currency को आप किसी चीज को खरीदने या बेचने के लिए इंडिया में इस्तमाल नहीं कर सकते तो इस वीडियो के conclusion में हम आपसे यह कहना चाहेंगे कि Mr. Bill Ackman ने यह जो CDS खरीदे थे यह उन्होंने अपने portfolio को बचाने के लिए खरीदे थे और इसे hedging कहते हैं अब hedging क्या होती है उसे इंडिया में आप कैसे कर सकते हो इसे हमने हमारी future series में detail में बताया है तो हमारी future series आप जरूर शेक आउट कीजिए जिसके link निचे discussion में आपको दी गई है वहाँ पर हमने बहुत ही आसान भाष्ण में futures के बारे में आपको सिखाया है साथी hedging के बारे में भी examples वो भी practical examples देकर बताया है तो जहां तक derivatives market की बात है तो derivatives market का इस्तमाल आपको hedging के लिए ही करना चाहिए अगर आप बिना सोचे समझे वहाँ पर कुछ भी खरीदोगे बेचोगे तो वहाँ पर नुकसान होने के chances बहुत जादा है तो बहुत सोच समझ के ही आपको derivatives market में trade करना चाहिए और जैसी के हमने पहले ही आपको बताया के CDS इंडिया में legal नहीं है साथी कई सारे अलग-अलग products जो US में चलते हैं जैसी के equity crowdfunding, SPAC, direct listing इन जैसी facilities इंडिया में allowed नहीं है तो जब इन जैसी facilities इंडिया में भी आएगी तो investing के कई सारे और भी दरवाजे investors के लिए खुल जाएंगे और आखिर मैं आपको hedge fund short में बता देता हूँ जनरली हम देखते हैं कि mutual fund सिर्फ date और equity इन दो asset classes में invest करते हैं वही hedge fund कई सारे अलगलग asset classes में invest करते हैं वो कई सारे अलगलग size की companies में startups में और in fact derivative products में भी invest करते हैं और जबकि mutual fund में कोई भी investor कोई भी आम आदमें invest कर सकता है वही hedge fund में आम आदमें invest नहीं कर सकता सिर्फ high net worth individual सी hedge fund में invest कर पाते हैं hedge fund का जो culture है वो इंडिया में फिलाल उतना popular नहीं है लेकिन US में आपको हर जगा hedge fund सी मिलेंगे और वहाँ पर तो कई सारे hedge fund managers hedge fund manage करते करते ही billion years बन गए हैं in fact Bill Ackman की net worth भी फिलाल 2.2 billion dollar यानि करीब 15,000 करोड रुपे हैं आज का इवीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment करके जरूर बताए और जादा से जादा लोगों के साथ इसे share भी कीजिए और कौनसे topics हमें cover करने चाहिए उनके suggestions भी आप नीचे comment में हमें बता सकते हो तो फिलाल के लिए इतना है stay safe, take care, thank you